नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA91 पर। मैं हूं आपका दोस्त है राजेंद्र सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं gk का प्रैक्टिस सेट नंबर तीन। इसमें आपको 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे जो अभी लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए हैं, लेकिन आपको उसके साथ एक्स्ट्रा फैक्ट मिलेंगे। इस प्रकार से आपको टोटल 50 प्रश्न इस वीडियो में आपके कवर होने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेटेस्ट एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। भले ही ये क्वेश्चन रिपीट ना हो, लेकिन इससे रिलेटेड टॉपिक से क्वेश्चन रिपीट होने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। लास्ट में कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों कि आपका रिजल्ट कैसा रहा। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। किस प्रधानमंत्री ने ग्राम सड़क योजना शुरू की थी? हमें ये तो पता रहता है दोस्तों कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब शुरू हुई थी, लेकिन ये हमें याद नहीं रहता कि किस प्रधानमंत्री के समय हुई थी। ठीक है, तो याद रखना बहुत आसान सवाल है। कभी-कभी इतने आसान सवाल एग्जाम में पूछा जाता है लेकिन हमारी नज़र उस पर नहीं जाती है। ठीक है, इसलिए कभी भी किसी टॉपिक को पढ़ते हो, कोई भी क्वेश्चन पढ़ते हो, तो ये जरूर सोचा करो कि उससे रिलेटेड और क्या क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। ठीक है, तो किस प्रधानमंत्री ने ग्राम सड़क योजना की शुरुआत की थी? याद रखना अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत होती है। ठीक है, किसके समय में? Atal Bihari Vajpayee, option number B इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की बात कर लेते हैं। इसकी शुरुआत सन दो हज़ार से हुई थी। कब हुई थी? सन दो हज़ार से हुई थी। उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या था? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य क्या था? तो याद रखना, जो मैदानी इलाके रहते हैं, मतलब समतल एरिया रहता है, उसमें अगर पाँच सौ से ऊपर की आबादी है और पहाड़ी इलाकों में अगर ढाई सौ से ऊपर की आबादी है तो उनकी बस्ती को क्या करना है? बारहमासी सड़कों से जोड़ना है। ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि पहाड़ी इलाकों में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत कितनी आबादी होना चाहिए? दो सौ पचास। ये चीज भी एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है, इसलिए याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। सबसे बड़े ई कॉमर्स समूह है अलीबाबा के संस्थापक कौन है? एक्चुअल में दोस्तों हम लूसेंट पढ़ते रहते हैं, लेकिन लूसेंट से हटकर भी बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ठीक है, तो हमें लूसेंट तो कवर करना ही है, लेकिन उसके साथ साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो आजकल पूछे जा रहे हैं, ठीक है, सभी क्वेश्चन दोस्तों क्या हो रहा है, ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, विभिन्न शिफ्टों में हो रहे हैं, तो क्वेश्चनों की संख्या बढ़ गई है, इसलिए क्वेश्चनों के टॉपिक भी बढ़ गए हैं। ठीक है, तो सबसे बड़े ई कॉमर्स समूह अलीबाबा के संस्थापक कौन है? तो याद रखना इसका सही उत्तर होगा option number A Jack Ma. ठीक है, Jack Ma option number A इसका सही उत्तर होगा। सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है अलीबाबा, जिसके संस्थापक जैक मा है। ठीक है, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। देखिए सबसे पहली बात तो याद रखना, ये ई कॉमर्स कंपनी है, ठीक है, अलीबाबा, और कहाँ की कंपनी है? तो याद रखना चाइना की कंपनी है, चीन की प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी है। इसकी स्थापना चार अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को होती है और इसका मुख्यालय या हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हांगझू चीन में है। कहाँ पर है? हांगझू चीन में इसका हेडक्वार्टर है। तो याद रखना अलीबाबा चीन की कंपनी है, ठीक है, प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में होती है और इसका हेडक्वार्टर हांगझू चीन में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन।
नॉर्वेजियन सागर किस महासागर में स्थित है? ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, लुसेंट पढ़ोगे तो आपसे ये क्वेश्चन नहीं बनेगा क्योंकि लुसेंट में ये क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, तो नॉर्वेजियन सागर किस महासागर में स्थित है? इसका सही उत्तर होगा अटलांटिक महासागर में। ठीक है, अटलांटिक महासागर में दोस्तों याद रखना नॉर्वेजियन महासा नॉर्वेजियन सागर कहाँ पर है? अटलांटिक महासागर में स्थित है। देखिए मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। ठीक है, ये आपको अटलांटिक ओशियन दिख रहा है, मतलब अटलांटिक महासागर दिख रहा है, इसी में ये नॉर्वेजियन सी दिख रहा है, ये यानी कि क्या है, नॉर्वेजियन सागर है। ठीक है, तो याद रखना ये सिंपल डायग्राम है, आपके माइंड में सेट हो गया है डायग्राम देख के। अब जब भी क्वेश्चन आएगा नॉर्वेजियन सागर किस महासागर में स्थित है तो अटलांटिक महासागर आपको याद हो जाएगा। ठीक है, नॉर्वेजियन सी कहां पर है? अटलांटिक ओशियन में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माउंट विसुवियस और माउंट एटना ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? ठीक है, ये दो प्रसिद्ध ज्वालामुखी हैं। ठीक है, इसमें से एक सक्रिय ज्वालामुखी है, एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है। लेकिन याद रखना इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये दोनों ज्वालामुखी किसमें है? इटली देश में स्थित है। कहां पर है? इटली में स्थित है। कौन से? माउंट विसुवियस और माउंट एटना ज्वालामुखी। ठीक है, चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। देखिए माउंट एटना जो है ये सक्रिय ज्वालामुखी है, मतलब इससे उद्गार होता रहता है। और माउंट विसुवियस जो है ये प्रसुप्त ज्वालामुखी है, मतलब ये शांत हो गया है, इससे अब भविष्य में ज्वालामुखी विस्फोट होने की कोई संभावना नहीं है। और दोनों कहाँ पर है? इटली में स्थित है। याद रखना स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, लिपारी द्वीप पर स्थित है। कहाँ पर है? लिपारी द्वीप पर स्थित है। इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है क्योंकि इससे लगातार क्या होते रहता है, कभी भी इससे क्या हो जाता है, ज्वालामुखी विस्फोट हो जाता है। ठीक है, और ये याद रखना कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप एक ऐसा महाद्वीप है जिसमें एक भी ज्वालामुखी नहीं है। क्वेश्चन पूछा गया था कि किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है, तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? तो स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी को कहा जाता है। ठीक है, और माउंट एटना और माउंट विसुवियस दोनों ज्वालामुखी कहां पर हैं? दोनों इटली में स्थित हैं। ठीक है, यूरोप महाद्वीप में स्थित हैं या इटली देश में स्थित हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, कलकत्ता जो है दोस्तों याद रखना, उसमें सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब होती है? सत्रह सौ चौहत्तर में होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा, सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। ठीक है, अब देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट, कलकत्ता में दोस्तों याद रखना सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है, कहां पर होती है? फोर्ट विलियम, नाम सुना होगा फोर्ट विलियम कॉलेज। ठीक है, तो फोर्ट विलियम में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कलकत्ता में होती है। किसके तहत होती है? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था सत्रह सौ तिहत्तर में, उसी के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है, जिसके प्रथम न्यायाधीश बनते हैं एलिजा इम्पे। कौन बनते हैं? एलिजा इम्पे बनते हैं। याद रखना भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 26 जनवरी 1950 को होती है और इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश बनते हैं हरिलाल जे कानिया। कौन? हरिलाल जे कानिया भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश बने थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम का पारित किया गया था। इसमें आपको कुछ याद नहीं रखना है, इसमें सिर्फ सन याद रखना है। और ये क्वेश्चन अगर मैं कहूँ कि पर्यावरण से संबंधित अगर किसी एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो और सबसे सबसे आसान क्वेश्चन है तो यही क्वेश्चन आता है और हंड्रेड परसेंट आता है। लगभग लगभग बीस बार रिपीट हुआ देखा हूँ मैंने अभी अभी लेटेस्ट एग्जाम में ये। ठीक है, चलिए तो इसका याद रखना, ये जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम ये उन्नीस सौ चौहत्तर में आया था। कब आया था? उन्नीस सौ चौहत्तर में आया था जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? ठीक है, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो याद रखना दोस्तों, मुस्लिम लीग की स्थापना होती है बांग्लादेश की राजधानी क्या है? बांग्लादेश की राजधानी ढाका। ठीक है, ढाका में दोस्तों याद रखना 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। किसने किया था? तो आप, आपको अगर पता होगा तो कमेंट करके लिख देना, मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था 1906 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मांडो लोकगीत किस राज्य से संबंधित है? तो मांडो लोकगीत दोस्तों याद रखना ये आपके गोवा राज्य से संबंधित है। कौन से राज्य से संबंधित है? गोवा राज्य से संबंधित है मांडो। मांडो लोकगीत किस राज्य से संबंधित है? गोवा राज्य से संबंधित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि I am F, ठीक है, I am F, ठीक है, याद रखना इंटरनेशनल जो आई I am F है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? चलिए आपको I am F का फुल फॉर्म बताना है। ठीक है, I am I am F का फुल फॉर्म कमेंट करके बता दीजिए। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना होती है 1944 में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1944 में हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाकिस्तान की संसद का नाम क्या था? तो पाकिस्तान की संसद का नाम क्या है? पाकिस्तान की संसद का नाम है मजलिस ए सूरा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। पाकिस्तान की संसद का नाम क्या है? मजलिस ए सूरा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बांग्लादेश की संसद का नाम क्या है? तो बांग्लादेश की संसद का नाम याद रखना दोस्तों जातीय संसद है। क्या है? जातीय संसद बांग्लादेश की संसद का नाम है। अच्छा, डूमा कहाँ की है? तो रूस की संसद का नाम है डूमा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डेंट्री वर्षावन किस देश में पाए जाते हैं? ऐसे क्वेश्चन जब एग्जाम में आते हैं तो काफ़ी लोगों से नहीं बनते। ठीक है, डेंट्री वर्षावन ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, डेंट्री वर्षावन किस देश में पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना किस अधिनियम के तहत की गई थी? तो याद रखना भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना होती है कब? ये होती है आपकी जीवन बीमा निगम अधिनियम 1956। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। भारतीय जीवन बीमा निगम, भारतीय जीवन बीमा निगम अधिनियम 1956 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंफोसिस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इंफोसिस एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, इसका मुख्यालय कहाँ है? बेंगलोर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है भाई साहब? बेंगलोर में है इंफोसिस का हेडक्वार्टर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कमरे बिएजा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कमरे बिएजा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो याद रखना स्पेन में स्थित है कमरे बिएजा ज्वालामुखी। कमरे बिएजा ज्वालामुखी स्पेन देश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस संविधान संशोधन के तहत संविधान की आठवीं अनुसूची में उड़िया के स्थान पर ओडिया लिखा गया? ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, छियानवेवां संविधान संशोधन था। ठीक है, छियानवेवां संविधान संशोधन 2011 में हुआ था। ये कब हुआ था? 2011 में छियानवेवां संविधान संशोधन होता है। इसमें उड़िया के स्थान पर क्या हुआ था? ओडिया लिखा गया था संविधान की आठवीं अनुसूची में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के बंटवारे के बाद भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन कहाँ से हुआ था? तो याद रखना, सबसे पहली बात तो याद रखना कि जब भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन पहली बार हुआ था तो वो हुआ था पश्चिम बंगाल से, लेकिन जब देश का बंटवारा हो जाता है उसके बाद भीमराव अंबेडकर का निर्वाचन कहाँ से होता है?
बॉम्बे से होता है, मुंबई से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की रियासतों का एकीकरण करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में रियासती विभाग बनाया गया, जिसके सचिव थे। ठीक है, तो याद रखना दोस्तों, सचिव कौन थे? बीपी मेनन थे। ठीक है, अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, रियासती विभाग के, लेकिन सचिव पूछा गया था, बीपी मेनन इसके सचिव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है? देखिए, प्रस्तावना का जो विचार है वो अमेरिका से लिया गया है। प्रस्तावना का विचार जो है दोस्तों याद रखना वो अमेरिका से लिया गया है, लेकिन प्रस्तावना की भाषा कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। प्रस्तावना की भाषा पूछे तो ऑस्ट्रेलिया और प्रस्तावना का विचार पूछे तो अमेरिका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बहत्तर में किस राज्य का गठन किया गया था? मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा या उपरोक्त तीनों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त तीनों। ठीक है, कब हुआ था तीनों का? उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, कब? इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा तीन राज्यों का गठन होता है। ठीक है, चलिए अब दोस्तों आपसे मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा जिनका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा किस संविधान संशोधन के तहत दिया गया है? आपको सन सहित लिखना है, संविधान संशोधन कौन सा था वो भी लिखना है, और वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी किस संविधान संशोधन के तहत लागू की गई, ये दो सवालों का जवाब आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है, आपको नए क्वेश्चन सीखने को मिले होंगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, जय हिंद, जय भारत।